हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैज चैनल रचनातिवारी नाइन आज हम आप लोगों के लिए आम का पन्ना की रस्पी लेके आए हैं जो कि हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और बहुत ही हाईजेनिक वे में बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आम का पन्ना आम का पन्ना बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कच्चा आम लिया है अब हम इससे पिल करके छोटे छोटे टुकडों में कट कर लेंगे आम को cut करते समय हमें इस बात का ध्यान देना है कि आममें से घुठीया अलग करने के साथ हमें घुठीयों के आसपास की हाट पार्ट को भी चाको से cut करके निकाल देना है हमने आम को चोड़े-चोड़े टुकडों में cut कर लिया है अब हम इसे आधे ग्लास पाने के साथ कूकर में 3-4 सिटियां आने तक उबाल लेंगे हमने आम को आधे ग्लास पाने के साथ कूकर में 3-4 सिटियां आने तक बॉयल कर लिया है आप देख सकते हैं कि हमारा आम पन्ना बनाने के लिए बिल्कुल तयार हो गया है और हमें बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना पड़ा है से मैश करने के लिए और बहुत ही हाईजेनिक बे में हमारा आम पन्ना बनाने के जयाग हो गया है अब हमने यहाँ पर चार बड़े चमच पुदीना के बत्ती लिए है इसे भी आधा कप पानी के साथ मिक्सी में पीस लेंगे हमने पुदीने को भी आधा कप पानी के साथ मिक्सी में पीस लिया है चलिए अब पन्ना बनाते हैं हमने यहाँ पर दो बड़े ग्लास लिये हैं अब हम ग्लास में चार बड़े चम्मच आम का पेस्टी डालेंगे अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक, शियर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को ब्रेस करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा अब हम ग्लास में पानी डाल देंगे यहां पर एक बहुत ही तेस्टी आम का परना है उससीनद केट बड़े का इसी तरह असेंबल करके पन्ना बना लें धन्यवाद मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए रस्पी के साथ